रेडियो खांची 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
रेडियो खांची 90.4 FM हम सबका रेडियो में आप सबका स्वागत है। मैं करम सिंह मुंडा, सहायक प्राध्यापक, जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग, रांची विश्वविद्यालय, रांची। आज हम लोग एमए चतुर्थ सेमेस्टर के छात्र छात्राओं के साथ ईसी 403 रचना प्रक्रिया के अंतर्गत कहानी की प्रमुख विशेषताओं के बारे में अध्ययन करेंगे। कहानी की प्रमुख विशेषताओं के बारे में अध्ययन करने से पहले ये जान लेना बेहद आवश्यक हो जाता है कि कहानी क्या है। आइए हम लोग जानते हैं कहानी के बारे में। कहानी सुनने, पढ़ने और लिखने की एक लंबी परंपरा हर देश में रही है, क्योंकि यह मन को रमाती है और सबके लिए मनोरंजक होती है। आज हर उम्र का व्यक्ति कहानी सुनना या पढ़ना चाहता है। यही कारण है कि कहानी का महत्व दिनानुदिन बढ़ता जा रहा है। कहानी की परिभाषा। कहानी को परिभाषा के चौकठे में बांधना एक कठिन कार्य है। फिर भी विद्वानों तथा कहानी लेखकों ने इसकी परिभाषा अपने ढंग से गढ़ी है। मुझे सबसे अच्छी परिभाषा सुप्रसिद्ध कहानीकार प्रेमचंद की लगती है। उन्होंने लिखा है, कहानी गल्प एक रचना है जिसमें जीवन के किसी एक अंग या मनोभाव को प्रदर्शित करना ही लेखक का उद्देश्य रहता है। उसके चरित्र, उसकी शैली, उसका कथा विन्यास सब उसी एक भाव को पुष्ट करते हैं। वह एक ऐसा रमणीय उद्यान नहीं जिसमें भांति भांति के फूल बेल बूटे सजे हुए हैं, बल्कि एक गमला है जिसमें एक ही पौधे का माधुर्य अपने समुन्नत रूप में दृष्टिगोचर होता है। हिंदी के एक दूसरे कहानीकार अज्ञेय ने कहानी की परिभाषा इस प्रकार दी है, कहानी जीवन की प्रतिच्छाया है और जीवन स्वयं एक अधूरी कहानी है, एक शिक्षा है जो उम्र भर मिलती है और समाप्त नहीं होती। कहानी की प्रमुख विशेषताएं। कहानी की प्रमुख विशेषताएं निम्नांकित हैं। नंबर एक, आज कहानी का मुख्य विषय मनुष्य है, देव या दानव नहीं। पशुओं के लिए भी कहानी में अब कोई जगह नहीं रही। हाँ, बच्चों के लिए लिखी गई कहानियों में देव, दानव, पशु, पक्षी, मनुष्य सभी आते हैं, लेकिन श्रेष्ठ कहानी उसी को कहते हैं जिसमें मनुष्य के जीवन की कोई समस्या या संवेदना व्यक्त होती है। देवी देवताओं, दानवों और पशु पक्षियों का समय अब समाप्त हो गया है। नंबर दो, पहले कहानी शिक्षा और मनोरंजन के लिए लिखी जाती थी। आज इन दोनों के स्थान पर कौतूहल जगाने में जो कहानी सक्षम हो वही सफल समझी जाती है। फिर भी मनोरंजन आज भी साधारण पाठकों की मांग है। कौतूहल और मनोरंजन से अधिक हम कहानियों में मनुष्य की नई संवेदनाओं की खोज करते हैं। नंबर तीन, आज की कहानियों में भाग्य की अपेक्षा पुरुषार्थ पर अधिक बल दिया जाता है। आज का मनुष्य यह जानने लगा है कि वह अपने भाग्य का निर्माता है, वह किसी के हाथ का खिलौना नहीं। अतएव आज की कहानियों का आधार जीवन का संघर्ष है। नंबर चार, प्राचीन कहानियों का उद्देश्य रस का परिपाक था। आज की कहानी का लक्ष्य विविध प्रकार के चरित्रों की सृष्टि करना है। व्यक्ति वैचित्र्य दिखाना उसका मुख्य उद्देश्य है। यही कारण है कि आज कहानी में चरित्र चित्रण या महत्व अधिक बढ़ा है। नंबर पाँच, पहले जहाँ कहानी का लक्ष्य घटनाओं पर जमघट लगाना होता था, वहीं आज घटनाओं को महत्व न देकर मानव मन के किसी एक भाव, विचार और अनुभूति को व्यक्त करना है। प्रेमचंद ने इस संबंध में स्पष्ट लिखा है, कहानी का आधार अब घटना नहीं अनुभूति है। नंबर छः, प्राचीन कहानी समष्टिवादी थी, वह सबके हितों को ध्यान में रखकर लिखी जाती थी। आज की कहानी व्यक्तिवादी है, जो व्यक्ति के मनोवैज्ञानिक सत्य का उद्घाटन करती है। मनोवैज्ञानिकों ने मानव मन के जिन स्तरों की खोज की है, उन स्तरों की गहराई में उतरकर मानवीय सत्य को खोलकर उपस्थित करना आज के कहानीकार का प्रमुख लक्ष्य हो गया है। नंबर सात, पहले की अपेक्षा आज की कहानी भाषा की सरलता पर अधिक बल देती है, क्योंकि उसका उद्देश्य जीवन की गांठों को खोलना है। नंबर आठ, पुरानी कहानियाँ अधिकतर सुखांत होती थी, किंतु आज की कहानियाँ मनुष्य की दुखांतक कथा को, उसकी जीवनगत समस्याओं और अंतहीन संघर्षों को अधिक से अधिक प्रकाशित करती है। धन्यवाद।